नमस्कार दोस्तों मैं हूँ डीजे नियो और आपका स्वागात है व्लॉग्स मैं नियो चानल पे जिसमें आपको सिखार है FL Studio Tutorials तो पिछले बार हमने जो किया था मुजिकल आरेंजमेंट किया था हमने और हमने जो प्रोजेक्ट हम छोड़के गए थे वह था इधर ज़रा सुनके देखते हैं इसमें याद होगा आपको हमने थोड़ा बात मिक्सिंग किया था और प्री मिक्सिंग जो बोलते हैं वो सब किया था तो आवाज थोड़ा काम आ रहा था एनिवेइस मैं थोड़ा आपको सुना के दिखा देता हूँ तो हाँ हमने एक थोड़ा बहुत बैसलान भी याड़ किया था और उसके बाद हमारा टाइम कुछ जादा हो था इसलिए हम के रोकना पड़ा तो दोस्तों आज हम करेंगे अर्रेंजमेंट का यह जो है सेकेंड पार्ट तो जिए जिन जिर लोगों ने यह पार्ट नहीं देखा जो पहला वाला पार्ट नहीं देखा उनको उसको जाकर देख लीजे और बाद में आईए ही इस में से हम लोग एक गाना पुरा बनाएंगे तो हाँ दोस्तों चलते हैं अभी हमारे जो टूटोरि ट्रैमरे पास तो उससे पहले एक आईडिया लगा लेते हैं हम लोग को कैसे यह म्यूजिक आगे बढ़ाना है तो आपको याद होगा इदर से लेके इदर तक मैंने इंट्रो के लिए लगा था सिक्स्टीन बार्स जो है इसको बार्स बोलते हैं एक से दो दो से तीन तीन स तो हाँ हर चार बीट्स पे एक एक बार काउंट किया जाता है जो हमारे मुजिकल मेशने में हम लोग बात बोलते जाते हैं तो अभी हम लोग इसको हम लोग टाइम मार्कर्स करेंगे तो हमें पता चलेगा कि हम लोग कौन से पोजिशन पे हैं तो उसके लिए आप अपना रख लिए उसके बााद यह ऑप्शेन में जाएए जो हमारा प्लेडिस्ट ऑप्शन है उसके बाद जाके टाइम मार्कर्स, ताइम मार्कर्स में एड़ वन तो आपको यह मिलेगा उसमें आप लिख सकते हो यह हमारा इंट्रो, हम लोग इधर आते ही तो मैं सोच रहूं यार इंट्रो थोड़ा लंबा दे दू इधर से 32 बार्स तक तो 32 बार्स की बाद हम लोग थोड़ा सक कुछ ड्रॉप देंगे तो 25 बार तक हम लोग देते हैं फिर इसके बाद इधर थोड़ा ड्रॉप लेके आएंगे अभी मैं चाहता हूँ स्टार्टिंग में ही गाने को जो है थोड़ा और एंटर्टेनिंग करना चाहिए नहीं तो क्या था कि पब्लिक जो है गाना सुनने के बाद बोर हो जाते हैं और वो लोग फिर उदर से सुनना ही बंद कर देते हैं तो हम लोग को थोड़ा और जो हाइ क्या कर सकता हूं मैं तो मैं सोच रहा हूं यार यह पियानो कॉट्स जो है इसको के लिए अपने को का डूंगा would ya camera देखे डेखे मैं कुछ नया एकyyarajy meetup अरपी जो जैसा कुछ बना आउ ऑपो आपकी करता हूँ जैसे पिछले कार्म बार बता है था step Avenue खको control a control c copy हो गा एक और मैं नया instrument मैं डालना जातो इसमें तो उसके लिए हम जाएंगे चैनल राक में और चैनल राक में जाने की बद नहीं है मैं पैटन लूँगा और उसमें मैं डालूँगा और और इसका मैं कलर दूँगा रेड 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 ने कुछ भी दे दूँगा आप मने तो कनफेशन रहा था अच्छली एंटर और इसको मैं आपके लिए लूँगा से मैं मैंने जैसे आपको बताया था हम लोग बहुत ही मिनिमम इंस्रूमेंट्स यह क्या बलता है मिनिमम वीस्टी लेकर हम बनाएंगे ताकि लोड भी ना भर जाए किसी किसी का कम्प्यूटर में लोड जादा रहता है तो तो दोस्तों इसमें आर्पी जो का जो है प्री सेच में जाएंगे हम यह देखिए आर्प हम लोग पहला वाला ले लेते हैं क्योंकि उसके बाद आप लोग इधर से ये जो है सेलेक करते जाएंगे कि कौन सा हमें पसंद है तो पहले हम जीस को डाल देते हैं नमबर फाइव पे फिर उसके बाद मिक्सर में जाके रेनेम और यह हमेरे पास है कलर इसमें तो हो आटमेटिकली और इसका जो है मैं आईकॉन डालना चाहता हूँ कुछ यह है आरपीजो का जो आईकॉन रहता है ठीक है अभी इसको मैं थोड़ा नीशे करता हूँ और मैं जांगा यह जो है मेरा पियानर रोल है तो मैं चानल में जाके राइट क्लिक पियानर रोल और जो हमने कॉपी किया तहाँ याद होगा आपको CTRL V तो यह आगया हमारा COD तो अभी मैं इसको खेल के देखता हूँ जरा उसके लिए मैं पैटन मोर में उसके बाद अभी यह जो है थोड़ा हमारा octave नीचे है इसको मैं CTRL A और यह A तरी के बतले में A 4 में डाल दोगा तो हम लोग next octave को देख रहे हैं इसको rename कर देते अब इसको डाल के देखते हैं लोग सुनने में कैसे लगए रहा है और स्वाल मोड में अभी मैं इसका गेन इसलिए बढ़ा नहीं ताकि आप लोग को सुनने में आए ने तो फिर वो बता नहीं चलेगा आपको क्योंकि मैं mixing भी कर रहा हूं तो उसके कारण आवास थोड़का माएगा इसको मैं लूप कर देता हूं और उसके बाद मैं चेक करूँगा कि मुझे जो अच्छा वाला साउंड जो है वो मैं निकालूँगा जो तो इसके लिए मैं कंट्रोल दबा के इसको मैं सेलेक कर रहा हूं मेरे लूप यह जो है कंट्रोल दबा के आप सेलेक कर सकते हूं कर मैं सकता हूं क अ कर दो कर दया, भड़? कर दो कर दो तो देखते हैं अभी हम लोग क्या क्या कर सकते हैं इस एरिया पे जो है इसका इंट्रोडेक्शन के लिए ठीक है दोस्तों तो मैं देख रहा हूँ अभी इसमें फिल्ट्रेशन आर्क में जो है हम लोग अभी सबसे पहले तो हम लोग इसको क्या करेंगे इसको हम लोग देंगे थोड़ा साइट चेनिंग अभी साइट चेनिंग हम लोग किक के साथ हमोशे देते हैं तो किक के साब से हम लोग देंगे साइट चेनिग तो इसके लिए दोस् किkiक फिर भी दबते रहे तो हम परको एक Sigional ले कारा प्रता है वो signal होते ही फिर वो किक के साबसे थार भी वह साइट चैनल होता रहे तो देखते यावी करके देखते है बी जरा मैं दिखाता आपको मैं सर में जाके सबसे पर हम किक में मिक्सर में जाके उसके बाद select करेंगे हम लोग हां तो हम लोग select करेंगे fruity peak controller तो हम लोग यह kick का जो है effects यह जो आपको slots जो दिख रहे हैं इधर हम लोग effects डालते हैं तो यह effect kind of यह हो गया ने तो VSTs जो भी हम डालते हैं तो एक fruity pick control हमने इधर डाल दिया भी ठीक है और अभी हम लोग हम लोग को करना है sidechain ARP को तो हम लोग ARP में जाके यह जो हमारा जो channel fader है उसको right click करेंगे और हम लोग link to controller करेंगे फिर उसके बाद यह link to controller में internal controller जो है हमारा इसमें जाके देखिए peak control जो हमने जो डाला था kick का तो उसका peak controller में यह सब effects है जो हमको मिल रहा है तो हम लोग peak और LFO लेंगे ठीक है और यह जो input जो हम लोग select करेंगे inverted और इसको डालेंगे हम लोग 0.05 तो हमने अभी क्या क्या इसको 0.05 में हमने क्या हुआ है तो तो जब भी तो क्या होता है कि जब भी हमने हमारे जो kick का आएगा तो इसका जो level है थोड़ा नीचे हो यह आता है और वो side अगर भी है अगर वोग भी है और भी तो इसका इस जो अपक्या हो इसका वे तो नहीं हिसमें अभी हो चाह रहा है कि हमारे जब कीक बचता है तो यह जो लेवल है उसको उपर निचा हो आता है तहरी हुआता सेम चीज हम लोग पैड्में भी करेंगे मैं आपको दिखा दे तो हम पैड्में क्या होगा तो हम लोग यह उसका पैड ढाए ठीक है जी और उसके बाद हम लोग जाएंगे mixer पे और हमारे जो pad है उसमें जाएके right click करके इसको थोड़ा उपर कर देते और right click करके link to controller जो है peak में डाल दाता हूँ, peak और LFO लेने का ज़रूरत नहीं आपको, इसको inverted कर दे, और ये 0.5 कर दे, ये तो 7 कर दे आप accept मार दे और देखे आप सुनिये क्या होता होगा so वो जो effect जो आ रहा है वो बहुत ही smooth effect है उसके साब से वो इसका जो है side changing होता है तो इसको मैं वापस में 0.5 भी कर दे तो मुझे इतना नहीं चीए तो उसकी साब से आप करते रहना जो भी आपका ज़रूरत हो 0.4 कर दे तो accept और इसको थोड़ और मैं इंट्रेस्टिंग करना चाहता हूं यह बहुत ही सिंपल सा हमारा chord जा रहा है तो यह रहने दो इसको मैं दूसरा बनाता हूं Ctrl A Ctrl C और मैं कुछ chord 2 में कुछ डालना चाहता हूं chord 2 हमारा कुछ था हमारा यह था यह नीचे हमें मैं कुछ और इंट्रेस्टिंग डालना चाहता हूं तो उसके लिए हम लोग ने आएक मनाएंगे piano chords 3 इस दर जाके मैं piano road में जाके piano एक instrument है तो उस पर हम लोग different different chords different patterns बना सकता है तो मैं इदर अभी जाके देखता हूं क्या कर सकता है हम लोग पेट्रोनों डालके इसमें control और जी एक ही बरक होता है लेकिन अगर आपको वह आपस पीछे जाना तो alt control और जी दबाईए तो पीछे ही जा सकते है आपक यह सब techniques आपको shortcuts बहुत ही फाइदा देखा आपको तो उसको जड़ा आप यहान से तो यह एक इंट्रो का अच्छा गास एक chord है तो मैं इदर डालना चाता हूँ इसको प्यानो काट्स टू नहीं मेरा काट्स ट्री है तो यह भी मैंने टू दबा दिया यार इसको rename कर देता हूँ sorry sorry यह हमारा 3 तो इसको मैं डाल देता हूँ इदर और इसको rename करता हूँ piano chords 3 चीक है अभी मैं यह नहीं चाहता है कि यह दर यह हूँ अब मैं स्टार्टिंग में यह खेल के देखता हूँ क्योंकि मैं इंट्रो में कुछ अलग सा देना चाहता था song mode पे डाल दिजे metronome निकल दिजे चलिए अभी तक तोड़ा अच्छा जा रहा है अब हम देखते हैं इसको थोड़ा और इंट्रेस्टिंग केसे कर सकते हैं तो अभी तो यह एक्छुली खेल रहा है एक लेवल पे इसको मैं कंट्रोल ए इसको थोड़ा पावर कॉट जासा बना तो ए इसको शिफ्ट करके मैं कॉपी कर रहा हूँ उपर लेकिए या इसको एफोर मडाल दिया अभी मुझे मालम है मेरे यह कॉट्स जो है यह पहला वाला एसी ए माइनर कॉट तो इसको मैं बेस्लैन दे डाल देता हूँ मैं तो वह बेस्लैन की साबसी मैं डाल रहा हूँ मैं यह सब फिल कर रहो ताकि थोड़ा और पावरफुल लेगे शुलने में तो यह देखिए हमारा बेस्लैन का जो है यह लेवल जैसका तो मैं इसको थोड़ा कम कर देता हूँ ताकि फिर वह कॉपी करने में जरूद नहीं तो इसको थोड़ा नीचे कर देता हूँ ताकि लेवल उपर वाला सब सेम में रहे इसको अभी सेम देखिए सेम लेवल आ गया भी दर और यह था हमारा जी बी ई जी बी तो ई कॉड है हमारा यह तो मैं ई वाला कॉड पे डाल देता हूँ यह जो है और यह इसके बाद था हमारा जी बीडी तो जी बना दे तो यह और यह था हमारा A.C.E. वापस तो यह वाला कॉर्परान देखिए यह इसे सबते हो इसक्तव मैंटो यहाँ जात में देखिए झाल झाल तो हाँ दोस्तों हमने अभी तक तो इधेर हमारे जो हिंटर है थोड़ा अच्छा लगने लगा भी थोड़ा भी हम और देखते हैं कुछ भर सकता है की नहीं तो आज हम इंटरों के पर ही काम करेंगे और देखते हैं हम लोग और क्या क्या कर सकते हैं तो इसका ज़रत स्टार्टिग में निया हमको तो इसका ज़रत सकते हैं तो हाँ दोस्तो अभी हमने ये कर लिया हमारे इंट्रो का और आगे बढ़के देखते हैं कि हम लोग और क्या क्या कर सकते हैं